बीसीसीआई की बैठक का वो एक सवाल जिसे लेकर Ness Wadia और Shahrukh Khan के बीच में हो गया बवाल। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। जी हां, इस वक्त खबर है कि Shahrukh Khan और Ness Wadia के बीच में जमकर बवंडर हुआ। लगभग एक घंटे तक, एक घंटे तक दोनों आपस में बहस करते रहे, भिड़ते रहे और बीसीसीआई की बैठक के दौरान मामला इतना गर्म हो गया था कि Shahrukh Khan को गुस्सा आ गया और गुस्से में Ness Wadia और Shahrukh Khan के बीच में जमकर बहसबाजी हुई। लेकिन आखिर Ness Wadia ने ऐसा क्या बोल दिया कि Shahrukh Khan को गुस्सा आ गया? Ness Wadia ने आखिर कौन सी शर्त को मानने से मना कर दिया कि किंग खान भड़क गए? चलिए मैं आपको बीसीसीआई की उस बैठक के अंदर की पूरी कहानी बताता हूं, आ, उसके बाद में पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। दरअसल हुआ क्या था कि Ness Wadia और Shahrukh Khan मतलब दोनों बीसीसीआई की इस मीटिंग में पहुंचे थे। इस मीटिंग में दोनों की जो थी वो जमकर, बीसीसीआई ने जो मीटिंग बुलाई थी वो इसलिए बुलाई थी ताकि आईपीएल से पहले तमाम टीमों को एक पटरी पर लाया जा सके, तमाम टीमों की एक सहमति हो। कई सारी शर्तें थी, कई सारी बातें थी। इंपैक्ट खिलाड़ी के तौर पर कई सारी टीमें नाराज थी, रिलीज और रिटेन खिलाड़ियों को लेकर कई सारी टीमें नाराज थी, कुछ टीमें मेगा ऑक्शन और मिनी ऑक्शन को लेकर अपनी बातें कह रही थी। इसलिए बीसीसीआई का यह मानना था कि एक बैठक ऐसी बुलाई जाए जहां पर सारी टीमों को राजी किया जाए और एक बात पर सारी टीमें सहमत हों, ताकि फिर चीजें बनाई जा सकें, नियम बनाए जा सके ipl 2025 से पहले। लेकिन आखिर में क्या हुआ था वो हकीकत मैं आप लोगों को बता देता हूं, वो जानकारी एक बार जान लीजिए कि आखिर हुआ क्या था। दरअसल हुआ यह था कि kkr ipl 2024 की विजेता है, सभी को पता है, टीम के सभी खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन भी किया था और टीम तीसरी बार चैंपियन बनी थी। इसलिए मालिक kkr के ओनर चाहते थे हैं कि आईपीएल में ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन करने का अधिकार मिले। Shahrukh Khan चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन करने का अधिकार मिले। Shahrukh Khan ने यह भी कहा था कि Shahrukh Khan ने कहा था कि ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन करने का अधिकार मिले। Shahrukh Khan की इस मांग पर किंग्स इलेवन के पंजाब के जो मालिक थे Ness Wadia ने विरोध किया। Ness Wadia का कहना है था कि ipl 2025 से पहले ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन नहीं किया, मतलब रिलीज किया जाना चाहिए, रिटेन नहीं किया जाना चाहिए। यही बात Shahrukh Khan को अच्छी नहीं लगी और इसके बाद दोनों के बीच में बहस हो गई। और बहस कहा जाता है कि भाई साहब कम से कम घंटों चली, दोनों के बीच में जो बहस थी वो घंटों चली। मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि दोनों के बीच में जो बहस हुई वो रिटेन रिलीज खिलाड़ियों को लेकर हुई। Shahrukh Khan ये चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन करने की परमिशन दी जाए बीसीसीआई की तरफ से। Shahrukh Khan का यह भी कहना है, सूत्रों के हवाले से खबर है कि कम से कम 8 खिलाड़ियों को रिटेन करने की परमिशन मिलनी चाहिए, जबकि Ness Wadia का कहना है कि हमें ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन नहीं करना है, हम नई टीम बनाना चाहते हैं। तो Shahrukh Khan की इस शर्त पर Ness Wadia ने जो था उनका विरोध किया था और यही शर्त जो थी वो किंग्स इलेवन, सॉरी kkr के जो मालिक थे Shahrukh Khan को बुरी लगी और इसको लेकर दोनों के बीच में जमकर बहस हुई है।
सूत्रों का कहना है कि लगभग एक घंटे तक दोनों के बीच में बहस हुई है और Shahrukh Khan ने कहा कि आप इसका विरोध क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास खिलाड़ी हैं, हम ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को रिटेन करना चाहते हैं। अगर हम खिलाड़ियों को रिटेन नहीं करेंगे तो जिन खिलाड़ियों को हमने बनाया है वो खिलाड़ी हमसे दूर चले जाएंगे। यह Shahrukh Khan का कहना है कि हमारे पास तो मैच विनर खिलाड़ियों की पूरी फौज मौजूद है, अगर हम रिटेन नहीं करेंगे तो हम सारे खिलाड़ी बाहर चले जाएंगे, दूसरी टीमों में चले जाएंगे, तो हमने जो अभी तक मेहनत की है पिछले चार पांच सालों में वो तो बेकार चली जाएगी। यह Shahrukh Khan का कहना है। जबकि Ness Wadia का कहना है कि भाई साहब हमें तो ज्यादा खिलाड़ियों की जरूरत है नहीं, हम तो नई टीम बनाने वाले हैं। तो जाहिर तौर पर इस मुद्दे को लेकर दोनों में बहस हुई है और यही एक शर्त थी रिटेन रिलीज खिलाड़ियों वाली, जिसको लेकर दोनों में जमकर बहसबाजी हुई। आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि Shahrukh Khan सही मांग कर रहे हैं, वास्तव में छह सात आठ खिलाड़ियों की परमिशन देनी चाहिए BCCI को, या फिर Ness Wadia ठीक है? कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा इस खबर पर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि ipl 2025 की खबरें लगातार आप लोगों को मिलती रहेंगी। Thank you very much.